बॉलीवुड के एक बेहतरीन एक्टर Amrish Puri, जो अपनी एक्टिंग से किसी भी किरदार को दमदार बना देते हैं। उन्होंने अपने पूरे जीवनकाल में साढ़े चार सौ से भी ज़्यादा फिल्मों में काम किया। उन्होंने हिंदी, कन्नड़, मराठी, तेलुगु, पंजाबी, मलयालम, तमिल के साथ साथ हॉलीवुड फिल्मों में भी काम किया। उन्हें ज़्यादातर उनकी विलेन वाले किरदारों के लिए जाना जाता है, जिसने उन्हें बॉलीवुड का सबसे सफल खलनायक बना दिया। उनकी कुछ बेहतरीन फिल्मों में विधाता, मिस्टर इंडिया, त्रिदेव, घायल, करण अर्जुन, दामिनी, बादशाह, गदर एक प्रेम कथा, दिलवाले दुल्हनिया ले जाएंगे और दिल जले हैं। Amrish Puri को तो सभी जानते हैं, लेकिन क्या आप उनके परिवार से वाकिफ हैं? अगर नहीं तो चलिए आज हम आपको Amrish Puri की फैमिली से मिलवाते हैं। Amrish Puri का जन्म बाईस जून उन्नीस सौ बत्तीस को जलंधर, पंजाब में एक खत्री फैमिली में हुआ था। उनके पिता का नाम Nihal Chand Puri और मां का नाम Ved Kaur है। उनके चार भाई बहनें हैं। उनके बड़े भाइयों का नाम Chaman Puri और Madan Puri है। बड़ी बहन का नाम Chandrakanta और छोटे भाई का नाम Harish Puri है। वे एक्टर और सिंगर के एल सहगल के कजन भी हैं। उन्होंने उन्नीस सौ सत्तावन को Urmila Diveker से शादी की थी और उनके दो बच्चे हैं। उनके बेटे का नाम राजीव और बेटी का नाम नम्रता है। उनके पोते Vardhan Puri भी एक इंडियन फिल्म एक्टर है। बारह जनवरी दो हज़ार पाँच को बहत्तर साल की उम्र में Amrish Puri का निधन हो गया है। ये थी अभिनेता Amrish Puri के पारिवारिक जीवन से जुड़ी जानकारियां। उम्मीद है आपने वीडियो को पसंद किया होगा। वीडियो को पूरा देखने के लिए शुक्रिया।